हेलो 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 दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर कार साथी में मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, बात आज हो रही है कि Hyundai Aura और मारुति की जो डिज़ायर है, इन दोनों गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी बेहतर है। तो दोस्तों, जाहिर सी बात है कि टॉप एंड वेरिएंट में इन दोनों ही गाड़ियों में फीचर पूरे भर भर के दोनों ही कंपनियां देने वाली हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि बेसिक वेरिएंट में इन दोनों ही गाड़ियों की तरफ से आपको कौन से फीचर्स देखने को मिलते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि इन गाड़ियों के जो टॉप एंड वेरिएंट है वो लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा ओवर द बजट हो जाते हैं। तो इसकी वजह से लोअर एंड की गाड़ियाँ लोग खरीदते हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि आप बाद में नहीं लगवा सकते हैं। वो चीज़ें अगर आपको कंपनी से ही लग करके आएँ तो ज़्यादा बेहतर होता है। तो इसी की वजह से मैंने सोचा कि इन दोनों ही गाड़ियों की जो एकदम बेसिक वेरिएंट आते हैं उनको यहाँ पर कंपेयर करके देखा जाए कि कौन सी गाड़ी आपको बेहतर फीचर्स देती है और प्राइस के मामले में कौन सी गाड़ी ज़्यादा सस्ती है और कौन सी ज़्यादा महंगी है। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का है आपको। आपको अगर ऐसे ही कार्स के कंपैरिजन देखने हैं, उनके रिव्यूज़ के बारे में जानना है, साथ ही साथ टेक्निकल इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो दोस्तों ये सब कुछ आपको इसी चैनल में मिलने वाला है। चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही नए नए वीडियो सबसे पहले देख सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि दोनों ही गाड़ियों के कौन से वेरिएंट्स मैंने यहाँ पर चूज़ किए हैं। तो Hyundai Aura का जो ई वेरिएंट आता है, ई पेट्रोल, उसको मैंने यहाँ पर चूज़ किया है। ये इनका बेसिक वेरिएंट है। और वहीं पर मारुति डिज़ायर के लिए जो एल एक्स आई वेरिएंट आता है वो मैंने यहाँ पर चूज़ किया हुआ है। दोनों ही गाड़ियाँ पेट्रोल के साथ, मैनुअल गियर बॉक्स के साथ आती हैं, पेट्रोल फ्यूल के साथ। और दोनों ही गाड़ियों का इंजन जो है वो भी इत्तेफाक से सेम कैपेसिटी का लगाया गया है। लेकिन ये सारी चीज़ें देखने से पहले दोनों गाड़ियों की ऑन रोड प्राइस तो हम देख लें। तो यहाँ पर देखिए दोनों ही गाड़ियाँ बहुत ही ज़्यादा क्लोज चल रही हैं, क्योंकि ये दोनों ही गाड़ियाँ एक दूसरे को राइवल करती हैं। तो जहाँ पर Hyundai Aura जो है वो आपको छः लाख बासठ हज़ार नौ सौ छियानवे रुपये की ऑन रोड आती है। वहीं पर अगर मारुति स्विफ्ट डिज़ायर की बात करें तो छः लाख सत्तावन हज़ार चार सौ छियानवे रुपये की आती है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो महज तीन हज़ार रुपये का फ़र्क है इन दोनों गाड़ियों में, ज़्यादा फ़र्क देखने को नहीं मिलता है। तो ये जो कंपैरिजन है वो काफ़ी ज़्यादा टफ होने वाली है, क्योंकि दोनों गाड़ियों में फ़र्क ज़्यादा है नहीं, लेकिन फीचर्स के मामले में फ़र्क काफ़ी बड़ा आ सकता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले इंजन से ही शुरू करेंगे। तो 1.2 लीटर का इंजन दोनों ही गाड़ियों में आता है। अगर प्रिसाइजली दोनों गाड़ियों की सीसी में बताऊं तो ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी का इंजन दोनों ही गाड़ियों में आपको देखने को मिल जाता है। फोर सिलेंडर इंजन जो है वो दोनों ही गाड़ियों में आता है।
और दोनों ही गाड़ियाँ जो है बेसिक वेरिएंट होने के कारण मैनुअल गियर बॉक्स के साथ आती हैं, जो कि एक फाइव स्पीड यूनिट आपको देखने को मिलता है। लेकिन दोनों ही इंजन जो है वो बिल्कुल सेम यहाँ पर कैपेसिटी के होने के बावजूद भी इंजन की जो ट्यूनिंग है उसके हिसाब से यहाँ पर पावर में डिफरेंस ज़रूर आता है। तो Hyundai Aura का जो इंजन है वो स्लाइटली मुझे डी ट्यून्ड लग रहा है और थोड़ा सा अंडर पावर्ड भी लग रहा है यहाँ पर स्विफ्ट के स्विफ्ट डिज़ायर के मुकाबले में। तो यहाँ पर Hyundai Aura का जो इंजन है वो आपको 81.86 bhp की पावर निकाल करके देता है एट 6000 RPM। वहीं पर अगर हम बात करें स्विफ्ट डिज़ायर के इंजन की तो 88.50 bhp की पावर 5500 RPM के ऊपर आपको मिल जाती है। तो यहाँ पर क्लियरली इंजन की कैपेसिटी बिल्कुल सेम है, लेकिन ट्यूनिंग जो है वो मारुति ने ज़्यादा पावर के लिए की गई है यहाँ पर। लेकिन टॉर्क फिगर्स जो है वो लगभग दोनों गाड़ियों के सेम आते हैं, जहाँ पर Hyundai Aura के अंदर 113.7 Nm का टॉर्क देखने को मिलता है, जो कि आपको 4000 RPM पे मिलता है। वहीं पर आपको स्विफ्ट डिज़ायर के अंदर केवल 113 Nm का ही टॉर्क मिलता है, लेकिन वो 4400 RPM के ऊपर आपको मिलता है। तो 400 RPM आपको और ऊपर जाना पड़ता है। तो ये यहाँ पर ऑरा ने अच्छा खासा पकड़ लिया है वो बैंड, जिसके तहत आपको अच्छा यहाँ पर टॉर्क देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि जहाँ पर ऑरा का इंजन जो है वो स्लाइटली ड्यूट्यून्ड है, तो यहाँ पर आपको फ्यूल economy थोड़ी सी अच्छी मिलेगी, तो ऐसी बात है नहीं। जहाँ पर ऑरा की फ्यूल economy 20.6 के ऊपर क्लेम की गई है, वहीं पर आपकी जो स्विफ्ट डिज़ायर है इसकी फ्यूल economy 23.26 के ऊपर जो है वो क्लेम की गई है। तो यहाँ पर क्लियरली आपकी स्विफ्ट की जो इकोनॉमी है वो ज़्यादा देखने को मिलती है आपको। फ्यूल टैंक की बात करूँ तो दोनों ही गाड़ियों में सैंतीस लीटर का फ्यूल टैंक आता है, लेकिन क्योंकि आपको स्विफ्ट डिज़ायर के अंदर फ्यूल economy थोड़ी सी ज़्यादा है तो इसकी ड्राइव रेंज भी थोड़ी सी ज़्यादा आपको मिल जाएगी। अगर आप एक बार टंकी फुल करते हैं तो जितनी गाड़ी चलती है उसको कहते हैं ड्राइव रेंज, तो वो रेंज जो है वो आपको डिज़ायर में ज़्यादा देखने को मिलेगी। दोनों ही गाड़ियों में जो है वो इलेक्ट्रिक पावर्ड स्टीयरिंग व्हील आता है, लेकिन आपको स्विफ्ट डिज़ायर के अंदर ये टिल्ट एडजस्टमेंट के साथ आता है और इस तरीके की कोई भी एडजस्टमेंट यहाँ पर ऑरा के अंदर ऑफर नहीं की गई है। ब्रेकिंग भी दोनों गाड़ियों में सेम ही आता है, फ्रंट में डिस्क ब्रेक, रियर में ड्रम ब्रेक्स। यहाँ तक कि व्हील का जो साइज है वो भी दोनों गाड़ियों में सेम ही आता है। दोनों ही गाड़ियों में आपको आर फोर्टीन यानी कि चौदह इंच के टायर देखने को मिल जाते हैं, लेकिन टायर सेक्शन जो है यानी कि टायर की विड्थ और टायर प्रोफाइल इसमें बहुत बड़ा डिफरेंस है। तो जहां पर ऑरा के अंदर आपको एक सौ पैंसठ बाय सत्तर का टायर मिलता है, वहीं पर डिज़ायर के अंदर एक सौ पैंसठ बाय अस्सी का टायर मिलता है। तो थोड़ा सा ज़्यादा चौड़ाई में भी ज़्यादा है और प्रोफाइल भी इसका थोड़ा सा थिक है टायर। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको जो है वो ड्राइविंग करते समय ट्रैक्शन अच्छा मिलने वाला है डिज़ायर के अंदर, और कॉर्नरिंग पे आपको अच्छा यहाँ पर ग्रिप देखने को मिलेगा। हालांकि aura के टायर भी कुछ ज़्यादा पतले नहीं है, अच्छे टायर हैं यहाँ पर, एक सौ पैंसठ बाय सत्तर मतलब अच्छा प्रोफाइल है, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर आपको डिज़ायर में देखने को मिलता है। बात करूँ अगर गाड़ी की लेंथ की तो दोनों ही गाड़ियों की लेंथ बिल्कुल सेम है, तीन हज़ार नौ सौ पचानवे मिलीमीटर। यहाँ पर एक मिलीमीटर भी इधर का उधर नहीं है, इतना ज़्यादा परफेक्ट है। लेकिन जहाँ पर डिफरेंस आता है वो आता है विड्थ के मामले में। तो यहाँ पर विड्थ के मामले में जो है वो aura थोड़ी सी जो है वो छोटी पड़ जाती है आपके swift dzire के सामने, क्योंकि aura के अंदर 1680 मिलीमीटर की विड्थ देखने को मिलती है। वहीं पर आपको डिज़ायर के अंदर जो है वो 1735 मिलीमीटर की विड्थ देखने को मिलती है, यानी कि डिज़ायर जो है वो ज़्यादा चौड़ी है, अंदर में आपको स्पेस जो है वो aura के मुकाबले भी आपको ज़्यादा मिलेगा डिज़ायर के अंदर। लेकिन अगेन दोनों गाड़ियों का जो व्हील बेस है वो बिल्कुल सेम है, 2450 मिलीमीटर का व्हील बेस दोनों ही गाड़ियों में आता है। बूट स्पेस के मामले में लेकिन aura की बूट स्पेस आपको ज़्यादा बड़ी मिलेगी, 402 लीटर की बूट स्पेस आपको aura में मिलती है, वहीं पर डिज़ायर के अंदर 378 लीटर्स की बूट स्पेस जो है वो देखने को मिल जाती है। लेकिन यहाँ पर देखिए जो कॉस्ट कटिंग है वो अब शुरू हो चुकी है। Comfort and Convenience features की हम बात करने वाले हैं और यहाँ से कॉस्ट कटिंग का खेल शुरू होता है। आपको पता है इन दोनों गाड़ियों में जो है वो अब तक डिज़ायर काफ़ी आगे चल रही थी, डायमेंशन वाइज डिज़ायर ज़्यादा चौड़ी है, इसी के साथ साथ कुछ फीचर्स जो हैं वो डिज़ायर के अंदर ज़्यादा आ रहे हैं, डिज़ायर के अंदर पावर ज़्यादा आ रही है। But you know what is shameful, Dzire के इस वेरिएंट के अंदर पावर विंडोज़ ही नहीं आती है, फ्रंट में भी नहीं आती है, रियर की तो बात ही छोड़िए। तो कम से कम aura के अंदर जो है वो फ्रंट में पावर विंडोज़ आती है, रियर में नहीं आती है। तो ये लिटरली शेमफुल है, शर्मनाक बात है, क्योंकि यहाँ पर ऑल्टो का जो वेरिएंट है इसके अंदर भी टॉप एंड वेरिएंट, भले ही वो उसका टॉप एंड वेरिएंट है लेकिन फिर भी उन्होंने पावर विंडोज़ उसमें दिए हैं। इतने एंट्री लेवल के गाड़ी में आप दे रहे हैं तो ये तो हम कहें कि सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट सेडान का सेगमेंट है, भले ही ये आपका बेसिक वाला वेरिएंट है, लेकिन फिर भी पावर विंडोज जैसे छोटे-मोटे फीचर में कॉस्ट कटिंग नहीं करनी चाहिए थी, एटलीस्ट फ्रंट में देने चाहिए थे, लेकिन ये आपको डिज़ायर में अनफॉर्चुनेटली देखने को नहीं मिलता है। बाकी यहाँ पर जो है वो ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल जैसे जो लग्जरी फीचर है वो तो यहाँ पर आ ही नहीं सकते हैं, जहाँ पर पावर विंडोज़ नहीं आती है तो ये कहाँ से आएगा। खैर यहाँ पर बात करें तो लो फ्यूल वार्निंग लाइट दोनों गाड़ियों में आती है और एक्सेसरीज पावर आउटलेट दोनों गाड़ियों में आता है। यहाँ पर रियर में रीडिंग लैम्प दोनों गाड़ियों में आते हैं, रियर में हेडरेस्ट भी दोनों गाड़ियों में आते हैं, लेकिन अगेन aura के अंदर ये एडजस्टेबल आते हैं, swift dzire के अंदर ये फिक्स टाइप के आते हैं। तो ये मैं कहता हूँ कि मैंने बहुत सारे कंपैरिजन के वीडियो बनाए हैं जिनके अंदर मैंने बहुत सारी मारुति की गाड़ियों को कंपेयर किया है उनके बेस वेरिएंट्स को।
तो ये शिकायत मेरी हमेशा से ही रही है कि बाकियों के मुकाबले भले ही मारुति के थोड़े से सेफ्टी फीचर दो चार ज़्यादा देती हैं वो, लेकिन कुछ मामले हैं जहां पर मारुति हमेशा ही पीछे रहती है। वो ये है कि Comfort एंड Convenience के बहुत बेसिक से बेसिक फीचर्स को भी मारुति निगलेक्ट करती है। दूसरी बात यह है कि इनकी बिल्ड क्वालिटी को भी मारुति जो है वो अभी-अभी थोड़ी सी तवज्जो देने लगा है, लेकिन इसके पहले बहुत ही बुरी आया करती थी। और साथ ही साथ मारुति का इंजन अच्छा है, मैं कहता हूँ कि इनकी फ्यूल economy अच्छा है, लेकिन Interior के मामले में ये लोग उतना ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पर नी रूम वगैरह का भी ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है। तो ये हमेशा से ही मारुति के जो है वो वीक पॉइंट ज़रूर रहे हैं इनके लोअर क्लास के वेरिएंट्स के अंदर। वैसे बात की जाए तो दोनों ही गाड़ियों में कप होल्डर्स जो है वो फ्रंट में आते हैं, रियर में नहीं आते हैं, क्योंकि रियर में वो आर्मरेस्ट वाला जो चीज़ है वो दोनों ही गाड़ियों में नहीं आता है, तो उसके अंदर जनरली आपके कप होल्डर्स जो है वो इंटीग्रेट किए जाते हैं। रियर एसी वेंट्स दोनों ही गाड़ियों में नहीं आते हैं। खैर ये कॉस्ट कटिंग का मामला है, दोनों ही गाड़ियाँ जो है वो बेसिक आती हैं वेरिएंट्स में, एकदम बेसिक वेरिएंट है तो ठीक है, ये हम समझ सकते हैं। सीट लंबार सपोर्ट भी दोनों गाड़ियों में आ जाता है। पार्किंग सेंसर्स भी दोनों गाड़ियों में रियर में आपको मिल जाते हैं। इसी के साथ साथ aura के अंदर जो है वो आपको ग्लव बॉक्स जो है वो कूल्ड टाइप का मिलता है, जो कि आपको यहाँ पर डिज़ायर के अंदर नहीं मिल पाता है। अब बॉटल होल्डर्स की बात करें तो aura के फ्रंट जो दरवाजे हैं इनके अंदर बॉटल होल्डर्स आते हैं, लेकिन रियर में नहीं आते हैं, जो कि आपको यहाँ पर डिज़ायर के अंदर फ्रंट में भी मिलेंगे और रियर में भी मिलेंगे। तो मैं कहता हूँ कि ये थोड़े से छोटे-छोटे प्लास्टिक के दो पीसेस बचा करके पता नहीं Hyundai ने कौन सी इतनी बड़ी कॉस्ट कटिंग की है, लेकिन खैर इसके रियर में बॉटल होल्डर नहीं आते हैं। यहाँ पर टेल गेट अजार वार्निंग जो है वो आपको aura के अंदर देखने को मिलती है, ये डिज़ायर के अंदर नहीं है। अच्छी चीज़ ये है कि दोनों ही गाड़ियों में गियर शिफ्ट इंडिकेटर आपको मिल जाता है, तो जो लोग नए सिरे से गाड़ी सीखते हैं उनके लिए बहुत अच्छा फीचर है। वो कई बार गियर चेंज करना भूल जाते हैं तो गाड़ी आपको इंडिकेशन दे देती है कि अभी सही टाइम है, अब गियर चेंज कर दीजिए। इसके अलावा यहाँ पर आपकी जो डिज़ायर है इसके अंदर S H V S technology आती है, यानी कि जब गाड़ी आइडलिंग पे होगी वो अपने आप जो है वो फ्यूल सप्लाई कट करके इंजन बंद हो जाएगा। जैसे ही आप क्लच के ऊपर पैर रखेंगे तो गाड़ी अपने आप शुरू हो जाएगी। इसी के साथ साथ इसके एसी में इन्होंने पोलन फिल्टर भी डाला हुआ है, जिससे कि थोड़ा सा एयर प्यूरिफिकेशन और ज़्यादा सुधर जाता है आपके गाड़ी के अंदर। तो दोनों ही गाड़ियों में आपको हीटर भी मिलता है और एयर कंडीशनिंग भी मिल जाता है, ये एक अच्छी चीज़ है। लेकिन कीलेस एंट्री दोनों ही गाड़ियों में नहीं मिल पाती है, जो कि ऑल्टो में भी आ जाती है। अब बात कर लेते हैं दोनों ही गाड़ियों के इंटीरियर्स की। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है वो दोनों ही गाड़ियों के आपको एनालॉग प्लस डिस्प्ले वाले मिलेंगे, लेकिन आपको aura के अंदर का जो डिस्प्ले है वो थोड़ा सा बड़ा मिलता है और साथ ही साथ इसके अंदर आपको electronic trip meter, digital odometer, इसी के साथ साथ distance to empty, average fuel consumption, ऐसी सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं। वहीं पर आपको ये सारे फीचर जो है वो डिज़ायर के अंदर भी मिलते हैं, लेकिन ये जो डिस्टेंस टू एम्प्टी और एवरेज, एवरेज फ्यूल कंजम्पशन है ये आपको इसके अंदर देखने को नहीं मिलता है। बाकी दोनों ही गाड़ियों में जो है वो हेडलैम्प बिल्कुल सादे आते हैं और ये लेवलर फीचर के साथ आते हैं, आप उसकी लेवल सेट कर सकते हैं। दोनों ही गाड़ियों में पावर्ड एंटीना आता है, लेकिन रियर में वाइपर, डीफॉगर, वॉशर कुछ भी नहीं आता है दोनों ही गाड़ियों में। तो खैर ये आ, मैं कहूँ कि ये सेडान क्लास की गाड़ी है तो ठीक है अगर रियर में आपने कोई वाइपर नहीं दिया है या वॉशर नहीं दिया है, लेकिन एटलीस्ट अगर डीफॉगर दे देते तो सुरक्षा के लिहाज से ज़्यादा बेहतर होता। दोनों ही गाड़ियों के लेकिन जो टेल लैम्प्स हैं वो पूरी तरीके से एलईडी यूनिट आते हैं, इसके अंदर कोई भी नॉर्मल बल्ब का इस्तेमाल नहीं किया गया है। और जो चीज़ मैं टायर के बारे में आपको बताना भूल गया वो ये है कि दोनों ही गाड़ियों के जो टायर हैं वो ट्यूबलेस टाइप के आते हैं। लेकिन खैर आजकल की जो जो भी कोई गाड़ियाँ आ रही हैं वो फिर बेसिक वेरिएंट की हो या हायर वेरिएंट <laughs> की हो, उनके अंदर ट्यूबलेस टायर तो ज़रूर आ ही जाता है। तो ये अलग से उतनी ज़्यादा बताने वाली बात थी नहीं, लेकिन फिर भी मैंने एक डिटेल के तौर पर आपको बता दिया है। अब बात करते हैं दोस्तों Safety की। तो दोनों ही गाड़ियों में आपको एबीएस सिस्टम स्टैंडर्ड मिलेगा, साथ ही साथ डिज़ायर के अंदर आपको ब्रेक असिस्ट भी मिल जाता है जो कि aura के अंदर है नहीं। लेकिन एक की फीचर है जिसके ऊपर दोनों ही गाड़ियाँ मिस आउट कर जाती हैं, वो है सेंट्रल लॉकिंग। तो सेंट्रल लॉकिंग न देने के पीछे कौन सा कॉस्ट कटिंग था अभी तक मुझे समझ में नहीं आया है। तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा ही लगता है कि कंपनियाँ जो है वो कॉस्ट कटिंग के पीछे लग चुकी हैं, जिसके तहत वो बेसिक से बेसिक फीचर भी यहाँ पर नहीं दे पा रही हैं। चाइल्ड Safety लॉक जो है वो दोनों ही गाड़ियों में आपको मिल जाता है। एंटी थेफ्ट अलार्म जो है वो आपको aura के अंदर मिलता है, ये आपको डिज़ायर के अंदर नहीं मिल पाता है। दोनों ही गाड़ियों में दो दो एयरबैग जो है वो स्टैंडर्ड आती हैं। रियर में सीट बेल्ट वार्निंग और साथ ही साथ यहाँ पर रियर में सीट बेल्ट्स भी आपको मिल जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर इंजन इमोबिलाइजर और क्रैश सेंसर जो है वो दोनों ही गाड़ियों में आपको देखने को मिल जाता है। ईबीडी जो है वो भी आपको दोनों गाड़ियों में मिल जाता है। यहाँ पर अगर आप डिज़ायर के अंदर अपनी की भूल जाएं तो उसके लिए अलग से लैंप भी जलता है और आपको बजिंग की नॉइज़ भी आती है कि आपकी की जो है वो गाड़ी के अंदर रह गई है। तो ये एक अच्छा फीचर आपको यहाँ पर मिल जाता है। लेकिन ये फीचर तभी काम करता है जब गाड़ी की चाबी जो है वो की होल में लगी हुई हो और तब आप उसे निकालना भूल जाए तो उसका बजिंग नॉइस आता है। अगर आप नॉर्मली की होल से निकाल करके गाड़ी की चाबी जो है वो गाड़ी में कहीं भी छोड़ देंगे और चले जाएंगे और अब आपको ऐसा एक्सपेक्टेड है कि वो बजिंग नॉइस आएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। एंटी थेफ्ट डिवाइस भी जो है वो आपको Hyundai Aura के अंदर लगा हुआ मिलता है, लेकिन ये आपको डिज़ायर के अंदर लगा हुआ नहीं मिलता है। स्पीड अलर्ट जो है वो दोनों ही गाड़ियों में आपको देखने को मिल जाता है। आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट्स दोनों ही गाड़ियों में आपको देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ प्री टेंशनर्स और फोर्स लिमिटर टाइप के जो सीट बेल्ट्स हैं वो भी दोनों गाड़ियों में आपको मौजूद हैं। लेकिन दोस्तों जो सबसे बड़ा कॉस्ट कटिंग यहाँ पर दोनों ही कंपनियों के द्वारा किया गया है वो है इंफोटेनमेंट सिस्टम के ऊपर। तो दोनों ही गाड़ियों के अंदर किसी भी तरीके की नॉर्मल ऑडियो सिस्टम भी नहीं आती है। मैं कहता हूँ कि अगर बेसिक दो स्पीकर वाली भी सिस्टम दे देते तो भी काम चल सकता था, क्योंकि कई सारी अदर ब्रांड्स की ऐसी गाड़ियां हैं जो कि एंट्री लेवल की बिल्कुल गाड़ियां हैं जिनके बेसिक वेरिएंट्स हैं, फिर भी उनके अंदर जो है वो भले ही बेसिक वाला क्यों ना हो लेकिन ऑडियो सिस्टम कम से कम आता है। ये दोनों ही गाड़ियाँ जो है वो मिस आउट कर जाती हैं।
तो दोस्तों ये है पूरा लेखा जोखा। तो अब इनमें से कौन सी गाड़ी बेहतर रहेगी? तो देखिए कुछ फीचर्स ऐसे हैं जो कि Hyundai Aura आपको डेफिनेटली ज़्यादा देती है। उनमें से पहला जो फीचर यहाँ पर आता है वो ये है कि Hyundai Aura के अंदर जो है वो आपको फ्रंट में पावर विंडोज़ मिल जाती हैं, जो कि आपको डिज़ायर के अंदर देखने को नहीं मिलती है। इसी के साथ साथ यहाँ पर aura के अंदर बड़ी बूट स्पेस अगर आपको चाहिए तो वो भी मिल जाएगी। Aura का डिज़ाइन जो है वो यहाँ पर डिज़ायर के मुकाबले ज़्यादा नया है, तो ज़्यादा अपील भी आपको हो सकता है। हाँ, विड्थ के मामले में aura थोड़ी सी जो है वो डिज़ायर के मुकाबले कम है, लेकिन व्हील बेस दोनों ही गाड़ियों का सेम है, यानी कि भले ही विड्थ कम है लेकिन नी रूम वगैरह जो है वो बिल्कुल ही दोनों गाड़ियों में सेम आने वाली है। इसी के साथ साथ aura के अंदर का जो आपको स्क्रीन मिलता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर, उसके अंदर आपको इन्फॉर्मेशन डिज़ायर के मुकाबले कई ज़्यादा मिलने वाली है। Safety फीचर्स के मामले में दोनों गाड़ियों में कुछ बहुत बड़ा अंतर तो है नहीं, जिसकी वजह से यहाँ पर aura जो है वो मेरे ख्याल से एक ज़्यादा बेटर चॉइस आपके लिए रह सकती है डिज़ायर के मुकाबले, क्योंकि डिज़ायर का क्या है कि भले ही इसके अंदर Safety फीचर्स थोड़े से ज़्यादा हैं और इसके इंजन में पावर थोड़ी ज़्यादा है और विड्थ भी गाड़ी की थोड़ी सी ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पर जो बेसिक बेसिक फीचर है ना वो यहाँ पर डिज़ायर मिस आउट कर जाती है, जैसे कि पावर विंडोज़ डिज़ायर के अंदर नहीं आती है। इसी के साथ साथ यहाँ पर कप होल्डर जो है वो फ्रंट में आ जाते हैं लेकिन रियर में नहीं आते हैं। रियर एसी वेंट्स खैर दोनों ही गाड़ियों में नहीं आते हैं, लेकिन फिर भी मेरे ख्याल से जो है वो aura यहाँ पर ज़्यादा बेहतर ऑप्शन आपके लिए बन सकती है। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, लाइक ज़रूर कर दे और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दे। और आपकी क्या राय है इन दोनों गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी ज़्यादा बेहतर है, हमें कमेंट सेक्शन में लिख करके ज़रूर बताएँ।